हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल ऑनलाइन जीएस में। और आज हम देखने जा रहे हैं सेवेंथ पार्ट, या ऐसा कह लीजिए कि last part of climate topic, जो कि है बेस्ट एनसीईआरटी क्लास नाइन्थ के बुक पर। ओके, और ये जो है ना, इसमें हम देखने जा रहे हैं इंडियन सीजन्स को। इसमें जो मैक्सिमम बातें होंगी वो मेरी वन से लेकर जो सिक्स तक लेक्चर्स हैं क्लाइमेट की, इसी से रिलेटेड होंगी, कुछ भी नया नहीं होगा। बस आपको एक ऐसा लगेगा कि ये चैप्टर क्लोज हो गया और आपको एक ओवरऑल आइडिया मिल गया इंडियन सीजन्स का। ओके, और ये मेरे द्वारा प्रेजेंट किया जा रहा है, मेरा नाम है अभिनव राज। जो सिक्स्थ पार्ट था यानी इंडियन मानसून, इसको मैंने बहुत ही अच्छे से डील कर रखा है। और इसमें जो टॉपिक्स कवर किए गए थे मेनली कि मानसून का मतलब क्या होता है, कैसे इसका ओरिजिन होता है, क्या कॉज है, आईटी से क्या रोल प्ले करता है, साउदर्न ऑक्सीलेशन क्या है, एल नीनो साउदर्न ऑक्सीलेशन क्या है, पेरुवियन कोस्ट का क्या इन्फ्लुएंस है, ऑनसेट ऑफ मानसून कैसे होता है, इसकी विथड्रॉल कैसी होती है, और सब कुछ मैप बेस्ड था। तो मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि आप पिछले जो छः चैप्टर्स हैं या छः वीडियोज हैं इन क्लाइमेट के ऊपर, वो ना भी देखें तो सिक्स्थ पार्ट को एक बार जरूर देखने का कोशिश करें। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं सीजन्स। ठीक है, तो the monsoon type of climate is characterized by distinct seasonal pattern. ये तो हम सभी जानते हैं कि इंडिया का जो क्लाइमेट है वो मानसून टाइप का है और इसका कैरेक्टरिस्टिक है कि सीजनल पैटर्न बहुत ही डिस्टिंक्ट होता है, बहुत ही अलग किस्म का है। वेदर कंडीशन जो है ना वेरी करते हैं एक सीजन से लेके अदर सीजन तक। अब आप ऐसा समझ लीजिए कि कोई इंसान इक्वेटर पर रह रहा है जीरो डिग्री पर, ठीक है, विषुवत रेखा पर, तो उसे क्या होता है कि सालों भर एक टाइप का ही उसको मिलना है मौसम। सुबह से लेके 12 बजे तक उसे धूप का एक्सपीरियंस होगा, 12 जैसे बजेगा ना इतना सबसे ज्यादा सिर पर लगेगा कि धूप पड़ रहा है, और इसके बाद रेनफॉल होगी, ठीक है, कन्वेक्शनल रेन होगी, फिर शाम होते होते फिर सब कुछ ठंडा पड़ जाएगा, नॉर्मल टेम्परेचर आ जाएगा, और फिर क्या होगा कि फिर अगले सुबह यही प्रोसेस है, पहले सनराइज होगा, फिर प्रेसिपिटेशन और फिर नॉर्मल हो जाना है। लेकिन हमारे यहाँ इंडिया में ऐसा नहीं है, हमें गर्मी का भी एहसास होता है, जाड़े का भी एहसास होता है, मानसून जो बारिश वाला सीजन है वो तो एहसास होता ही है, इसके अलावा स्प्रिंग, ऑटम सब कुछ हम लोग फील लेते रहते हैं, ठीक है। लेकिन ये सब क्या है ना कि हम लोग जो लोग जैसे इंडिया का जो कंटिनेंटल पार्ट कहेंगे, यानी जो समुद्र से दूर है, यानी जो नॉर्दर्न प्लेन वाला हिस्सा है या थार डेजर्ट है, इधर ज़्यादा एक्सपीरियंस किया जाता है। लेकिन जो एक कोस्टल एरिया है ना, इसमें ये इतना अच्छा एक्सपीरियंस नहीं हो पाता है, क्योंकि ये फिर ओशन के इन्फ्लुएंस में आ जाता है। और हम सभी जानते हैं कि एक ओशन एक फैक्टर बहुत बड़ा प्ले करता है कहीं के क्लाइमेट को इन्फ्लुएंस करने में। तो वही बात लिखा हुआ है कि the coastal area do not experience much variation in temperature through there is variation in rainfall pattern. तो रेनफॉल में अंतर आता है, लेकिन वहाँ टेम्परेचर में बहुत ज़्यादा वेरिएशन नहीं है। सालों भर करीब करीब एक जैसा ही टेम्परेचर एक्सपीरियंस किया जाता है। और इंडिया में जो चार मेन सीजन जो हम लोग एक्सपीरियंस करते हैं, एक तो हो गया कोल्ड वेदर सीजन यानी जाड़े का मौसम, हॉट वेदर गर्मी का time, advancing monsoon and retreating monsoon, ठीक है। और थोड़ा थोड़ा रीजनल वेरिएशन तो होता ही रहता है, तो इनको इग्नोर करें तो हम कहेंगे कि एक हो गया डिस्टिंक्ट हो गया कोल्ड यानी जाड़े का जो टाइम है, ठीक है। दूसरा हो गया हॉट या गर्मी का टाइम, और एक हो गया onset of monsoon, advancing monsoon यानी मानसून जो आता है और एक मानसून जो जाता है, ठीक है। अब इसके अलग अलग फीचर्स हैं, तो सबसे पहले शुरू करते हैं कोल्ड वेदर सीजन यानी विंटर या जाड़े के मौसम से, सर्दियों से, ठीक है। और ये हमारे पास कब होता है? मिड नवंबर से लेके नॉर्दर्न इंडिया की बात हो रही है, कोस्टल की नहीं हो रही है, आप फिर से ध्यान दीजिएगा, ठीक है। और ये कब तक? करीब करीब फरवरी तक रहता है। और सबसे जो ठंडे मंथ्स होते हैं, कोल्डेस्ट मंथ्स, तो ये होते हैं दिसंबर और जनवरी के, ठीक है, नॉर्दर्न पार्ट में। और क्या देखते हैं कि temperature decreases from south to north, temperature घटते जाता है साउदर्न पार्ट से। साउदर्न पार्ट में क्या है कि ये कोस्टल और ये कह सकते हैं कि ओशन ओशनिक इफेक्ट है, लेकिन जैसे जैसे हम नॉर्थवर्ड बढ़ते हैं और जैसे ये दिल्ली का रीजन है यहाँ पर, तो हम सभी जानते हैं कि ये दिल्ली जो है यहाँ कॉन्टिनेंटल इफेक्ट है, बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती है। और यहाँ टेम्परेचर लो का मतलब लिखा हुआ है कि डिक्रीज होता है, यानी यहाँ अब कहीं पर 10 डिग्री सेल्सियस है और कहीं 20 डिग्री सेल्सियस तापमान है, तो ये लो है, यानी यहाँ ज़्यादा ठंड पड़ेगी और यहाँ कम ठंड पड़ रही है, ऐसा। अब देखिए एवरेज टेम्परेचर जो चेन्नई का है ऑन द ईस्टर्न कोस्ट, ये 24 डिग्री या 25 डिग्री सेल्सियस के लमसम में रहता है, और वही नॉर्दर्न प्लेन में ये 10 डिग्री से 15 डिग्री के बीच रहता है। यानी चेन्नई का एवरेज टेम्परेचर 24 टू 25 डिग्री सेल्सियस और नॉर्दर्न प्लेन जैसे कि जहां लखनऊ, पटना, इलाहाबाद, बनारस, ये सब जगह आते हैं। इसके अलावा जो थार डेजर्ट है वो भी नॉर्दर्न प्लेन का हिस्सा है, आप ये ध्यान रखेंगे। तो यहाँ पर का एवरेज टेम्परेचर 10 टू 15 डिग्री होता है। और क्या होती है, days are warm and nights are cold. अब दिन में क्या है कि थोड़ा बहुत धूप पड़ता है ना तो दिन वार्म हो जाता है, लेकिन जो रात होती है ना बहुत ठंडी होती है। मुंशी प्रेमचंद ने एक अच्छी सी इस पर बुक भी लिखी है, पूस की रात। उन्होंने उसमें ठंडे का बयान किया है कि किस तरह की सर्दियां पड़ती थी उनके ज़माने में।
और क्या है कि फ्रोस्ट जो होता है, ये बहुत ही कॉमन फिनोमिना है नॉर्दर्न और हायर स्लोप्स पर हिमालय के देखा जाता है कि स्नोफॉल भी होता है, ठीक है। फ्रोस्ट ये एक्सपीरियंस किया जाता है कि ऐसे पत्तों वगैरह पर देखा जाता है नॉर्दर्न प्लेन्स में, नॉर्दर्न पार्ट्स में। और अगर हिमालयन रीजन में चले जाते हैं तो वहाँ स्नोफॉल तो आम बात है। अब देखिए होता क्या है, ये है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और जब यहाँ डायरेक्ट सन की रेज पड़ती हैं तो ये कहते हैं कि ये उत्तरी गोलार्ध में या नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में सन का रेडिएशन डायरेक्ट पड़ रहा है, तो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में इधर गर्मी रहती है और उसके तुलना में साउदर्न हेमिस्फीयर में यहाँ ठंडा पड़, ठंडी रहती है, ठंडा पड़ता है, ठीक है। ये टाइम क्या आप अनुमान लगाते हैं, यही ट्वेंटी फर्स्ट जून का टाइम है जब सबसे डायरेक्ट यहाँ पर सन का रे पड़ रहा है और ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर का सबसे बड़ा दिन होता है, साउदर्न हेमिस्फीयर की सबसे लंबी रात, इसको कहते हैं हम लोग समर सोलिस्टिस, ठीक है। अब ये सन का इस तरह से मूवमेंट होता है, ये इक्वेटर पर आ गया तो ये टाइम आ गया है सितंबर का, तीन महीने बाद। फिर ये देखिए दिसंबर आ गया, ये दिसंबर, ठीक है। अब यहाँ क्या आ गया, कैप्रिकॉर्न पर इसकी डायरेक्ट रेज पड़े हैं, इसको हम लोग बोलते हैं विंटर सोलिस्टिस। और ये क्या हो गया कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर के लिए, उत्तरी गोलार्ध के लिए सबसे लंबी रात कब होती है, 22 या 23 दिसंबर वाला टाइम है, समझ रहे हैं ना आप, ओके। तो इस तरह से सन का मूवमेंट होता है और सन साउदर्न हेमिस्फीयर में आ चुका है, यही बात है। और जो एक बात था कि हिमालयन रीजन में जाने पर स्नोफॉल होता है, तो क्यों होता है, मैंने आपको पहले वाले पार्ट्स में बता चुका हूँ, मैं आपको बता चुका हूँ लैप्स रेट के बारे में कि जैसे हम एक किलोमीटर करीब ऊपर जाते हैं तो साढ़े छः डिग्री तापमान कम हो जाती है, या पर हंड्रेड मीटर के लिए 1.6 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। तो इस तरह से क्या है कि ऊपर बढ़ते जाएँगे बढ़ते जाएँगे तो टेम्परेचर डाउन होते जाएगा। तो मान लेते हैं कि हिमालयन, हिमालय के फुट हिल्स में यहाँ पर करीब टेम्परेचर मान लेते हैं कि एक बार के लिए कि 20 डिग्री सेल्सियस है, ओके। तो हाइट बढ़ते जाना है तो इस तरह से टेम्परेचर डाउन हो रहा है। या देख लीजिए ना, यहाँ सी लेवल पर लिखा है कि 30 डिग्री और 3000 मीटर जाते जाते साढ़े दस डिग्री सेल्सियस हो जाता है। तो हिमालयन पूरी हाइट है और माउंट एवरेस्ट जो कि हमेशा बर्फ से उच्छादित रहता है, बर्फ उच्छादित, तो क्यों रहता है? क्योंकि वहाँ टेम्परेचर बहुत ही डाउन है। ये सब कुछ आप जानते होंगे, बस ये एक छोटा सा रिवीजन हो गया। इन दिस सीजन यानी जाड़े के टाइम में north eastern trade winds prevail over the country, यानी नॉर्थ ईस्ट से जो इस तरह से ट्रेड विंड्स चलती हैं ये पूरे कंट्री पर ना डोमिनेंस इनका रहता है। क्यों रहता है अभी हम समझेंगे।
They blow from land to sea and hence most part of the country is dry. अब होता क्या है, देखिए जब मैं मानसून वाला पार्ट बता रहा था तो आपको बताया था कि जब कोई विंड है सी से, देखिए ये इस तरह से ना साउदर्न पार्ट में ड्रॉ कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर ये वाटर बॉडी है, ठीक है, समझिएगा इधर, और ये तो लैंड मास है, ओके। तो अब हो क्या रहा है कि अगर कोई विंड का ये डायरेक्शन है ऐसे, तो क्या है कि जब इधर से जाएगा तो ये वाटर है, यहाँ से ये मॉइस्चर ले लेता है, और अगर यहाँ पर कोई कारण होता है कि बारिश कराना है, मानते हैं कि माउंटेन्स हैं तो ओरोग्राफिक रेन करा देगा, तो इस रीजन में क्या है ना कि बारिश हो गई सपोज, तो ये बारिश हो जाती है, क्यों? क्योंकि इसमें मॉइस्चर है। लेकिन इसका जब हम उल्टा समझते हैं कि कोई ये लैंड मास है, ठीक है, अब ये बहुत बड़ा लैंड मास है ऐसे, और ओहो हाँ, अब यहाँ से अगर कोई विंड मास आ रहा है और इस एरिया में वहाँ माउंटेन रहे भी तो क्या ही बारिश कराएगा, इसमें तो मॉइस्चर है ही नहीं, मॉइस्चर चाहिए ना बारिश कराने के लिए, मॉइस्चर नहीं है तो बारिश नहीं होगी, सीधा सीधा बात ये है, ठीक है। They blow from land to sea and hence they are dry, सीधा बात है। अब आगे बात है, some amount of rainfall occurs in Tamil Nadu coast from these winds as they blow from sea to land. अब ये तमिलनाडु का एक्सेप्शन है क्या? तो हाँ, समझ लीजिए कि एक्सेप्शन है। क्यों है ये भी पहले चर्चा हो चुका है, लेकिन फिर से एक बार, जब रिट्रीटिंग मानसून है यानी मानसून लौट रहा है, ये हो गया तमिलनाडु है ना यहाँ पर, तो यहाँ पर सिवरोय जावेदी टाइप के कुछ हिल्स हैं। अब देखिए जब ये नॉर्थ ईस्टर्न इस तरह से विंड चल रही हैं तो ये बे ऑफ बंगाल पड़ता है यहाँ पर, बे ऑफ बंगाल, ओहो कुछ गलत हो गया स्पेलिंग, हम्म, तो यहाँ पर ये तो मॉइस्चर इसको मिल गया ना, मॉइस्चर ले लेता है, और जब यहाँ इन पहाड़ों से टकराता है तो इस एरिया में बारिश करा देता है। तो लौटते मानसून से, रिट्रीटिंग मानसून से तमिलनाडु को बारिश मिलती है, लेकिन ये जो पुणे वाला रीजन है यहाँ बारिश नहीं हो पाती है रिट्रीटिंग मानसून से। क्यों? क्योंकि यहाँ तो ये फिर आ रहा है छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश से, और यहाँ तो कोई वाटर बॉडी है नहीं कि यहाँ मॉइस्चर लेडेंड विंड्स हो जाएंगे, मॉइस्चर एब्जॉर्ब कर लेंगे वाटर बॉडी से, इसलिए तमिलनाडु में बारिश हो जाती है रिट्रीटिंग मानसून से, बस तमिलनाडु में ही। ओके, अब कारण क्या है, आईटीसीजेड जैसे शिफ्ट होता है। ये देखिए यहाँ पर आप ध्यान दीजिए, इस पिक्चर में थोड़ा जूम कर देता हूं इसे, देखिए इसे, हाँ आप देख पा रहे हैं यहाँ लिखा हुआ है ना, नॉर्थ ईस्ट ट्रेड विंड्स, ठीक है। तो नॉर्मल टाइम्स में देख रहे हैं कि ये इक्वेटर है 0 डिग्री पर यहाँ, और ये 30 डिग्री नॉर्थ और साउथ से दोनों तरफ से ईस्टर्ली विंड्स चलती हैं, जिन्हें ट्रेड विंड्स कहते हैं, व्यापारिक पवन। लेकिन डोमिनेंस इनका विंटर के टाइम में ज़्यादा हो जाता है, विंटर में ये कुछ ज़्यादा ही मजबूत हो जाती हैं। क्यों? देखिए ये आईटीसीजेड है, अभी आईटीसीजेड का फुल फॉर्म मत पूछिएगा मैं मुझसे, ये सब बहुत बार चर्चा हो गया। तो ये जुलाई के टाइम में है, लेकिन जनवरी यानी ये जाड़े वाला जो टाइम है, तो ये आईटीसीजेड यहाँ शिफ्ट हो गया है। और हमारे इंडिया के पास ये आईटीसीजेड कहाँ गया है? यहाँ पर, यानी यहाँ पर अब विंड्स का कन्वर्जेंस हो रहा है इस तरह से, ठीक है। तो जो विंड को पहले एक टाइम था कि उसे बस यहाँ तक पहुंचना होता था, ठीक है, लेकिन अब क्या है कि उसे इतना नीचे आना है तो बहुत पोटेंशियल से आएगा ना। अब क्यों आएगा आईटीसीजेड नीचे की तरफ? तो बस ये सन के मूवमेंट के हिसाब से होता है, ये हम लोग सब समझते हैं। और ये रिट्रीटिंग मानसून का मैप है, इसमें दिखाया जा रहा है कि किस तरह से 1 सितंबर से लौटना शुरू होता है और 15 दिसंबर के करीब करीब ये इंडियन लैंडमास से एकदम पूरी तरह से चला जाता है, इस तरह से डायरेक्शन होता है, ठीक है। तो ये इस तरह से बे ऑफ बंगाल से ये मॉइस्चर लाके और यहाँ पे बारिश करा देता है तमिलनाडु के रीजन में, ठीक है। In northern part of country a feeble high pressure develops with light winds moving outward from this area. अब देखिए हाई प्रेशर क्यों होगा? क्योंकि सन तो चला गया है साउदर्न हेमिस्फीयर में, और जहां सन का डायरेक्ट रे पड़ता है वहां पे होता है लो प्रेशर, और जहां दूर हो जाता है सन यानी ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर जो है, तो यहाँ पर क्या होगा? हाई प्रेशर। और हमसे सन दूर है, जहां ठंड होती है वहां हाई प्रेशर होता है, तो इसमें कोई दो राय नहीं है। Influenced by the relief, these winds blow through the Ganga valley from west and north west. तो ठीक है ना, वेस्ट और नॉर्थ वेस्ट में इस तरह से ये विंड्स बहती हैं, और ये क्या है कि ये साउदर साउथ की तरफ जा रही हैं, ईस्टर्ली कहलाती हैं ट्रेड विंड्स, ठीक है। अब क्या है कि जहाँ हाई प्रेशर होता है वहाँ बारिश नहीं होती है, ये सब कुछ आपको याद होगा। तो अब यहाँ क्या होगा, बारिश नहीं होगी तो आसमान साफ हो जाएगा उस समय। नॉर्मली क्या देखते हैं कि क्लियर स्काई होगा, लो टेम्परेचर हो जाएंगे, जाड़े का टाइम है, धूप नहीं मिल रही है अच्छे पूरी तरह से, और लो ह्यूमिडिटी। अब ह्यूमिडिटी है कहाँ, जो भी इस तरह से साउथ वेस्ट वाली मानसून विंड्स थी पूरा बारिश करा दी, ड्राई होके अब लौट रही हैं, तो ह्यूमिडिटी का तो सवाल ही नहीं बनता है, ठीक है। और वेरिएबल विंड्स होते रहती हैं। ओके, अब क्या है कि a characteristic feature of the cold weather season over the northern plain is the inflow of cyclonic disturbances from the west and north west. हाँ, ये आपको मैं बता चुका हूं कि कैसे मेडिटेरेनियन सी में डिस्टर्बेंसेज तैयार होती हैं और उसका असर पड़ता है हमारे जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, पंजाब और दिल्ली तक के रीजन में। और ये कहलाती हैं लो प्रेशर सिस्टम, ठीक है। ये इनका ओरिजिन है मेडिटेरेनियन सी और वेस्टर्न एशिया से, और ये मूव करके आ जाती हैं करीब इंडिया तक वेस्टर्ली फ्लो के कारण। अब कहिए कि भाई आप तो अभी ईस्टर्ली बोल रहे थे, अभी वेस्टर्ली बोलने लगे, क्या चल रहा है ये? कुछ नहीं चल रहा है। देखिए ऐसे अर्थ है ना, ये इक्वेटर है, तो ऐसा मानते हैं इस तरह से ये ईस्टर्ली का डायरेक्शन है और इसके बाद वाले स्लॉट में ऐसे वेस्टर्ली होता है। ओके, तो देखिए ये जम्मू एंड कश्मीर वगैरह का जो रीजन है ये तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से ऊपर है ना, तो क्या होगा, यहाँ पर ईस्टर्ली नहीं, यहाँ वेस्टर्ली विंड्स चलती हैं। ओके, आप मैप देखिए, मैप भी देखना जरूरी है, तो वहां आप देखेंगे तो आपको ये बात ध्यान आ जाएगा, ठीक है। They cause much needed wind rains over the plains and snowfall in the mountain area. तो जो मैदानी भाग है यहाँ बारिश हो जाती है और पहाड़ों पर क्या है, स्नोफॉल करा देते हैं। ये वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेज कहलाती हैं और लोकली इनको बोलते हैं महावत, ठीक है। वैसे हाथी जो चलाते हैं उन्हें भी महावत बोलते हैं। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट विंड्स होती हैं क्योंकि ये राबी फसल के लिए ना वरदान है, मतलब बून। अब आगे आता है जो पेनिनसुलर रीजन है, does not have a well defined cold season. क्यों नहीं है ये हम सब समझ चुके हैं कि ये मानसून यहाँ पर ओशन का इन्फ्लुएंस है या सी वाटर का। There is hardly any noticeable seasonal change in the temperature pattern during winters due to the moderating influence of sea. अब देखिए आपको कोई पूछे कि जब दिल्ली के रीजन में इतना ज़्यादा टेम्परेचर का वेरिएशन है सर्दियों में और गर्मियों में, और चेन्नई में आपको कोई वेरिएशन नहीं नजर आता है, बारहों मास एक टाइप की टेम्परेचर होती है, तो क्यों? तो आपको सीधे बोलना है due to moderating influence of sea. एक लाइन बोल दीजिए, सामने वाला समझ जाएगा कि आपको जानकारी है। अब चलिए जाड़े की बात खत्म, अब थोड़ा देखते हैं समर सीजन को, हॉट वेदर सीजन, गर्मी, ठीक है। Due to the apparent northward movement of the sun the global heat belt shifts northward. इसमें कोई शक नहीं है। आईटीसीजेड वाला मैप याद करिए, ये टाइम हो गया 21 जून वाला, समझिए, ठीक है। यानी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के पास सन की जब रेडिएशन पड़ने लगी थी तो प्रेशर बेल्ट क्या होगा, नॉर्थवर्ड शिफ्ट हो जाएगा ना, ओके, ठीक है। अब ये कब की बात हो रही है, मार्च से लेके मई तक, यानी मार्च अप्रैल मई, तीन महीने ये हॉट वेदर सीजन होता है इंडिया में मेनली। और फिर उसके बाद क्या है ना कि फिर मानसून का इफेक्ट दिखने लगता है तो उतनी हॉटनेस नहीं होती है। The influence of the shifting of heat belt can be seen clearly from the temperature recording taken during March to May at different latitudes.
अब क्या है कि मार्च के टाइम में डेक्कन प्लेट्यू में, आपको याद है जब मैं प्लेट्यू चैप्टर पढ़ा रहा था तो डेक्कन को बहुत अच्छे से ऐसे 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 करके हाईलाइट करता था, देख लो भाई ये डेक्कन है, ठीक है। तो हाईएस्ट टेम्परेचर वहाँ देखी जाती है अप टू 38 डिग्री या 38 डिग्री सेल्सियस। और वही मार्च के बाद जब अप्रैल आता है और थोड़ा सा उससे डेक्कन से नॉर्थवर्ड शिफ्ट होते हैं तो गुजरात और मध्य प्रदेश के अगल बगल 42 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर है। और मई में टेम्परेचर 45 डिग्री सेल्सियस तो north western part of country में देखा जाता है, और जैसलमेर वगैरह में तो कहीं कहीं 48 डिग्री सेल्सियस भी टेम्परेचर चला जाता है। ओके, अब क्या है कि in peninsular India temperatures remain lower due to the moderating influence of the oceans या ऐसे सीज, ठीक है। यानी टेम्परेचर पेनिनसुलर पार्ट में नहीं वेरिएशन है क्योंकि मॉडरेटिंग इन्फ्लुएंस है। अब देखिए यही वाला मैप है और ये हो गया दक्कन। तो मार्च में यहाँ 38 डिग्री, उसके बाद गुजरात और मध्य प्रदेश का ये जो रीजन है यहाँ 42 डिग्री देखा जाएगा अप्रैल में। और फिर नॉर्दर्न प्लेन जो ये है इसके वेस्टर्न पार्ट में, यानी इधर मैं जिधर अभी पेन अपना चला रहा हूँ तो इधर देखा जाता है अप टू 45 डिग्री सेल्सियस, और ये मई के मंथ में, ठीक है। ओके, तो ये तो समझ गए, ये जब दिसंबर था तो सन यहाँ था, इसके बाद क्या हुआ कि ये फिर आता है मार्च तो सन आ जाता है इक्वेटर पर। ओके, और इसके बाद ये जून का टाइम है हमारे पास, सन पहुँच जाता है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में। अब क्या है कि जब गर्मियां पड़ने लगी, सन की डायरेक्ट रेज आने लगी, तो summer months experience rising temperature and falling air pressure. तो सही बात है, टेम्परेचर राइज होगा तो ये जो लैंड मास है हीटेड हो जाएगा, और हीट होगा तो यहाँ के बगल अगल बगल के सराउंडिंग जो एयर हैं वो भी हीटेड होंगे, हीटेड होंगे तो उनके पार्टिकल्स एक दूसरे से कोलाइड होंगे और ये एक दूसरे से दूर भागेंगे, तो उनकी डेंसिटी कम होगी और फिर वो ऊपर उठने लगेंगे तो प्रेशर लो हो जाएगा। न जाने मैं ये बात कितनी बार रिपीट कर चुका हूँ। और मई के एंड होते होते an elongated low pressure area develops in the region extending from Thar desert in the north west to Patna and Chota Nagpur plateau in the east. यानी पूरा जो मैदानी भाग है ना पूरी तरह से चपेट में आ जाता है लो प्रेशर के, ठीक है। Circulation of air begins to set around its trough. अब एक ये वर्ड याद रखिए अभी, ट्रफ, मैं इसे एक्सप्लेन करूँगा अभी, ठीक है। यानी अभी देखना है आपको थार डेजर्ट से पटना और छोटा नागपुर प्लेट्यू, यानी ये देखिए ये थार डेजर्ट हो गया, ठीक है, और ये है छोटा नागपुर। तो पटना कहाँ होगा इस मैप में देखिए, तो आप मैप देख रहे हैं तो ये आपको होगा पता कि ये गंगा रिवर है, ये यमुना रिवर है, ये दोनों मिल रही हैं जहाँ ये यमुना, यहाँ पर हो गया इलाहाबाद। और ये देखिए ये जो रिवर जो साउथ से जाके मिल रही है, तो आपको ये नाम पता चल गया होगा कि ये रिवर है सोन। तो सोन जहाँ मिल रही है ये जगह मनेर है, और इसे थोड़ा आगे यहाँ पर पड़ेगा पटना। तो ये पूरा जो रीजन है ना, ये पूरा लो प्रेशर के इन्फ्लुएंस में आ जाता है, लो। क्यों? क्योंकि ये देखिए ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पर करीब करीब ये रीजन पड़ता है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के ऊपर नीचे। और जब यहाँ हीट पड़ रही है तो यहाँ की जो एयर मास है वो ऊपर उठ जाती है, तो यहाँ लो प्रेशर हो गया, कन्वेक्शन। अब देखिए एक आया था word trough, T R O U G H, ठीक है। तो ट्रफ क्या है? जैसे कि इस तरह से जो ये प्रेशर के ग्राफ है, आप यहाँ देखिएगा इस तरह से अप डाउन अप डाउन, तो जो ऐसे उठा हुआ भाग है इसको कहते हैं क्रेस्ट, हाई प्रेशर का। और जो ऐसे डाउनवर्ड है ये हो गया ट्रफ। देखिए यहाँ लो प्रेशर लिखा हुआ है ना, एल फॉर लो, ये प्रेशर ट्रफ है, और ये हाई प्रेशर का ये रीज है, ठीक है, इसको क्रेस्ट बोलते हैं। इस तरह से देखिए हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ इस तरह से विंड का ऐसे मूवमेंट हो रहा है, ठीक है। तो इस तरह से ये प्रोसेस चलते रहता है। ओके, ये ट्रफ, ये लो प्रेशर का ये ट्रफ है। ओके, अब ये देखिए यहाँ पर भी इस तरह से आप देखिए यहाँ ट्रफ बनेगा इस तरह से। ये प्रेशर, ये तो हालांकि ये रेनफॉल का है ग्राफ, लेकिन यहाँ पर पूरे रीजन में ना लो प्रेशर का ये ट्रफ बन जाता है। अब आगे क्या है कि a shrinking feature of cold weather season is, sorry not cold, hot weather season is the loo. Loo यानी कि यहाँ के नॉर्दर्न प्लेन्स में एक जो सबसे अलग फीचर है, स्ट्राइकिंग फीचर है, वो है लू। लू क्या होता है कि strong gusty hot dry winds, यानी सर्वगुण संपन्न, स्ट्रॉन्ग है, गस्टी है, धूल भरी आंधी होती है, एकदम गर्म। ये जो लोग नॉर्दर्न प्लेन्स में रहते हैं उसे जरूर ना एक्सपीरियंस किए होंगे। नॉर्थ और नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया में ये एक्सपीरियंस किया जाता है। और ये जब बहना शुरू होता है तो ऐसा नहीं है कि बस मॉर्निंग के टाइम में या दोपहर तक नहीं, लेट इवनिंग तक कभी-कभी ये बहते रह जाता है। और डायरेक्ट एक्सपोजर इससे अगर हो जाता है, बहुत लोग, अ, मतलब फैटल होता है, बहुत लोगों की डेथ हो जाती है नॉर्दर्न प्लेन्स में। अ, ये डस्ट स्टॉर्म है जो कि बहुत कॉमन होते हैं मई के मंथ में ये नॉर्दर्न इंडिया में। और आपको याद होगा कि इसी मंथ ईयर 2018 में ये कितने लोगों की जान ले गई है डस्ट स्टॉर्म, राजस्थान, दिल्ली और हरियाणा के रीजन में, आगरा वगैरह सब कुछ बहुत ज़्यादा इसके चपेट में था, आपको याद होगा। These storms bring temporary relief as they lower the temperature and may bring light rain and cold breeze. तो कभी-कभी क्या होता है कि ये जो स्ट्रॉन्ग, अ, विंड्स होती हैं, स्टॉर्म्स, डस्ट स्टॉर्म्स, इसके बाद थोड़ा रिलीफ आ जाता है क्योंकि टेम्परेचर लोअर हो जाता है और कभी-कभी बारिश भी हो जाती है, ठंडे हवे हवा का फ्लो भी होने लगता है। ओके, और क्या देखा जाता है, लोकलाइज्ड थंडर स्टॉर्म यानी बिजली के कड़कने का भी एक्सपीरियंस मिल जाता है, ठीक है। Thunder storm associated with violent winds, torrential downpour. अब जो रेनफॉल होती है यहाँ पे, ये ओरोग्राफिक या कहें कि कंडक्ट कंडक्ट कन्वेक्टिव नहीं होती है, ये टोरेंशियल होती है, यानी एकदम से आई बारिश और बरस के चली गई, ठीक है। और कभी-कभी ना यहाँ हेल बाई विथ हेल, मतलब क्या है कि देखेंगे कि ओलावृष्टि हो जाती है कभी-कभी, ठीक है। और वेस्ट बंगाल के रीजन में इन इस तरह के स्टॉर्म्स को लोकली काल बैसाखी बोलते हैं, ठीक है। होप आपको ये बात समझ आ गई। यहाँ लू की बात हो गई, डस्ट स्टॉर्म की बात हो गई, उसके बाद क्या होता है कि थंडर स्टॉर्म एक्सपीरियंस किए जाएंगे, हेल यानी देखते हैं कि थोड़े थोड़े बर्फ गिर जाते हैं, ठीक है। ओके, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। ये एक लू का पिक्चर है। ये जो काल बैसाखी है, तो काल बैसाखी को लोकली बोलते हैं या कह लें कि गंगेटिक प्लेन्स में कहते हैं नॉर्वेस्टर। देखिए वो था नॉर्थ वेस्टर्न डिस्टर्बेंस, कौन, जो कि मेडिटेरेनियन से आ रहा था और उसको महावत बोल रहे थे, ठीक है। और ये है काल बैसाखी जिसको कि बोलते हैं थंडर, नॉर्थ थंडर नॉर्वेस्टर, ठीक है। और ये कहाँ कहा जाता है काल बैसाखी? वेस्ट बंगाल में, और नॉर्दर्न प्लेन में बोलते हैं नॉर्वेस्टर। इसके साथ सब कुछ समझ में आ गया कि थंडर स्टॉर्म रहेगा, हेल रहेगा, बारिश भी हो सकती है, टोरेंशियल, इस तरह से बिजली कड़कने का एक्सपीरियंस आप देख सकते हैं। ओके, अब ये इतना फेमस है काल बैसाखी और लोगों के लिए इतना फेवरेट है। बारिश हो जाती है, टेम्परेचर गर्मी के दिन में लो हो जाता है, लोग बहुत अच्छा महसूस करते हैं। और बड़े-बड़े पोएट्स जैसे कि रविंद्रनाथ टैगोर जी ने अपने पोएम में भी जो लिखा है एशो हे बैशाख, इसी काल बैसाखी के बारे में। और फेमस बंगाली पोएट मोहित लाल मजुमदार ने भी डिस्क्राइब किया है नॉर्वेस्टर को अपने पोएम में। उन पोएम का ही नाम रख दिया उन्होंने काल बैसाखी, और उसको बेस्ट पॉसिबल वे में इन्होंने डिस्क्राइब किया है। तो समझ सकते हैं कि लोगों के लिए कितना ज़्यादा ये इम्पोर्टेंट लोकल विंड है या स्ट्रॉम है, ठीक है। अब towards the close of summer season pre monsoon showers, यानी देखिए मॉनसून कब आना है, फर्स्ट वीक ऑफ जून में, है ना। अब जून आएगी तब मॉनसून आना है, लेकिन उससे पहले आ, मतलब मार्च से लेके और जो जून आने तक का जो टाइम है, अगर इस बीच बारिश हो जाती है कहाँ पर, केरला और कर्नाटक के रीजन में, तो उसे कहेंगे प्री मॉनसून शावर। प्री मतलब क्या, पहले, मॉनसून के पहले की झंझावत बारिश, ठीक है। और ये क्या हेल्प करता है कि जो वहाँ आम होते हैं ना, जल्दी से पकने लगते हैं, कॉफी जो होती है उसमें फल फूल लगने लग जाते हैं, तो इन्हें बोलते हैं मैंगो शॉवर्स या कॉफी शॉवर, ठीक है। इस तरह से इनको इन नामों से जानते हैं। आप कंफ्यूज नहीं होंगे, प्री मॉनसून शावर को ही मैंगो शॉवर बोलते हैं और ये केरला कर्नाटक के रीजन में एक्सपीरियंस किया जाता है जून के पहले। ओके, अब एडवांसिंग मानसून, ये तो हम लोग बहुत अच्छे से डिस्क्राइब कर चुके हैं, डील कर चुके हैं अपने सिक्स्थ पार्ट में, जो रेनी सीजन है। अब क्या होता है, मैं बस इसको रीडिंग डाल दे रहा हूँ। By the end of June low pressure का कंडीशन हो जाता है नॉर्दर्न प्लेन में, और इसके चलते जो ट्रेड विंड्स होती हैं साउदर्न हेमिस्फीयर से इन्फ्लुएंस होती हैं, क्योंकि I T C Z northward shift हो चुका है। South east trade winds originate over warm sub tropical areas of the southern ocean. Equator को क्रॉस करने के बाद कोरियोलिस इफेक्ट काम करता है और वो राइटवर्ड शिफ्ट हो जाती हैं, इंडियन कॉन्टिनेंट पर आ जाती हैं, मॉइस्चर होता है उनके पास, और जो पहाड़ पड़ते हैं वेस्टर्न घाट पर ये बारिश कराते आ जाती है, और इनका स्पीड 30 के पर आवर के करीब होता है। चलिए, अब जब इनफ्लो होता है साउथ वेस्ट मानसून का, तो साउथ वेस्ट क्यों? क्योंकि साउथ वेस्ट डायरेक्शन से आ रहा है। यहाँ केरला है तो साउथ वेस्ट डायरेक्शन हुआ ना ये, तो ये हो गया। इस सीजन में क्या देखते हैं कि windward side of Western Ghat receives very heavy rainfall, 250 centimetre तक बारिश होती है। अब विंडवर्ड और लीवर्ड में आपको कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। देखिए देखिए अगर ये पहाड़ है और इधर से मॉइस्चर लेडेन विंड्स आएंगी तो ये पहाड़ के सहारे ऐसे ऊपर उठेंगी, ऊपर उठे तो क्या हुआ, कंडेंसेशन हुआ और इस रीजन में ये बारिश करा दी। तो इस साइड को कहेंगे, यानी ये पहाड़ को बीच से बांट दिए तो ये कहलाएगा विंडवर्ड साइड। लेकिन जब ये ड्राई विंड हो गई, फिर ये आगे बढ़ गई, अब इसमें मॉइस्चर नहीं है और इस रीजन में ये बारिश नहीं कराएगी, तो ये कहलाएगा लीवर्ड। ठीक है, यानी विंडवर्ड और लीवर्ड। और या इस रीजन को हम कह सकते हैं, चेंज कर लेता हूं पेन का कलर, ठीक है। अब इसको हम कह देंगे कि ये रेन है ना, रेन फेड एरिया है, यानी रेन मिला है इसे, और ये कह दिए रेन शैडो रीजन है। ठीक है, शैडो मतलब क्या, परछाई, परछाई, लाइट जहां नहीं जाएगा वहां परछाई, रेन नहीं जाएगा वहां रेन शैडो। ठीक है, विंडवर्ड और रेन फेड एक साइड, लीवर्ड और रेन शैडो एक साइड। तो यही कह रहा है कि अगर ये वेस्टर्न घाट था ये, तो इसके वेस्टर्न साइड में बहुत ज्यादा बारिश होगी, इधर ही होगी ना विंडवर्ड साइड, कितनी, तो 250 सेंटीमीटर तक की बारिश हो जाती है। ओके, चलिए अब डेक्कन प्लेटू और जो मध्य प्रदेश का रीजन है, यहाँ भी रेनफॉल होती है, उसके तुलना में थोड़ी कम होती है क्योंकि ये थोड़ा शैडो एरिया पड़ जाता है। आप जब मैप देखेंगे तो बताएंगे कि आपकी ये किन माउंटेन्स के चलते शैडो कहला रहा है। The maximum rainfall of the season received in north eastern part of the country. ये तो हम सभी जानते हैं कि जो नॉर्थ ईस्टर्न रीजन है, यानी कि जो सेवन सिस्टर्स हैं, असम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, मेघालय, तो यहाँ पर मैक्सिमम रेनफॉल होता है। और मेघालय के मौसिनराम में कहते हैं कि ये साउदर्न रेंज जो है खासी हिल्स का, यहाँ करीब हाईएस्ट टेम्परेचर Not temperature rainfall होता है दुनिया में करीब 1200 सेंटीमीटर। आप सोच सकते हैं कितना ज़्यादा होता है 1200 centimetre. Rainfall in Ganga valley decreases from east to west. ठीक बात है, ईस्ट में यहाँ पर है क्या? खासी हिल्स, मौसिन राम, फिर यहाँ पड़ गया, यहाँ देखिए वेस्ट बंगाल, ये बिहार हो गया, फिर आगे हुए तो यहाँ उत्तर प्रदेश हो गया। उत्तर प्रदेश थोड़ा लंबा है ऐसे तो ये ईस्टर्न उत्तर प्रदेश, वेस्टर्न। अब इधर जाते हैं तो एरिडिटी बढ़ने लगती है, यहाँ राजस्थान है, यहाँ दिल्ली है, हरियाणा। तो कैसे इधर से जब हम इधर बढ़ते हैं ना तो बारिश की मात्रा में कमी देखने को मिलती है। अब राजस्थान के एकदम एक्सट्रीम पर आ जाते हैं तो इधर बारिश ही नहीं होती है। ओके, अब अगला लाइन है कि Rajasthan and parts of Gujarat get scantily rain. तो ये तो जाना हुआ बात है, उधर बारिश नहीं हो पाती है। रीजन आप कमेंट सेक्शन में बताइए, मैं बता चुका हूँ पहले। अरावली रीजन का माउंटेन का रीजन है, लेकिन क्या स्पेसिफिक रीजन है आप बताइए मुझे। अब देखिए यहाँ मेघालय में ये जो मार्किंग मार्कर से दिखाया जा रहा है, यही है मौसिन राम का रीजन। और यहाँ इस एरिया में सबसे ज्यादा बारिश होने के कारण है ये फनेलिंग इफेक्ट कहलाता है। ठीक है, फनेलिंग इफेक्ट, फनेल का मतलब होता है कीप। अब कैसे ये फनेलिंग इफेक्ट है, देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि इस रीजन में चारों तरफ से इस तरह से, मैं अभी बता रहा हूँ आपको, यहाँ पर्वत हैं, माउंटेन है, प्लेट्यू हैं, हिल्स हैं, जैसे ये गारो, खासी, जंतिया, नागा, पटकोई, लुसाई, मिजो, ठीक है, एवरीथिंग। तो ये जो रीजन हो गया, अब यहाँ पर इस तरह से समझिए, जैसे ये बस एक फॉर जस्ट फॉर रिप्रेजेंटेशन है, यहाँ असम, अरुणाचल ये रीजन है। अगर मान लेते हैं कि ऐसे ऐसे सारे पहाड़ हैं यहाँ पर, ठीक है, और ये इस तरह से अगर कोई एयर पैकेट इसमें घुस गया ना तो इधर चारों तरफ इसी में गोल गोल ऐसे घूमता रहेगा, ठीक है। अब होगा क्या, जब यहाँ टकराएगा तो इधर बारिश, इधर बारिश, करते रह रहा है, करते बारिश, यानी यहाँ एक बार जो विंड घुस गया उसको एस्केप होने का जगह नहीं है। तो इस तरह से इस इफेक्ट को कहते हैं ऐसे, ये फनेलिंग इफेक्ट है, ठीक है। इसके कारण नॉर्थ ईस्ट में सबसे ज्यादा बारिश होती है और उसमें भी मौसिन राम जो है विलेज, देखिए यहाँ लिखा हुआ है मौसिन राम विलेज, तो यहाँ मैक्सिमम रेनफॉल होती है दुनिया में, ठीक है। अब इस मैप के थ्रू देखिए, ये है शिलोंग यानी कि मेघालय की राजधानी, और ये है गुवाहाटी यानी असम का one of the most important city, ठीक है। अब यहाँ आप देख रहे हैं मानस नेशनल पार्क, और यहाँ लिखा हुआ है चेरापूंजी मौसिन राम फॉरेस्ट रिजर्व। तो पहले चेरापूंजी हाईएस्ट रेनफॉल का रीजन था और ये मौसिन राम, और ये कहाँ है, खासी हिल्स में। ये मानस नेशनल पार्क है इंडिया के असम में, और रॉयल मानस है भूटान में। ओके, ये जो नदी दिख रही है ये तो कोई शक नहीं आपको, ये ब्रह्मपुत्रा रिवर है। अब आगे देखिए, एक मानसून से एसोसिएटेड फिनोमिना है, इसको कहते हैं ब्रेक्स इन रेनफॉल।
वीडियो थोड़ा लंबा जा रहा है लेकिन कोई बात नहीं, इससे आज कंक्लूड कर देना है, खत्म कर देना है, ठीक है। तो ब्रेक क्यों होता है? अगर मानसून की इंटेंसिटी कम हो जाती है तो उसे कहते हैं कि मानसून में ब्रेक पड़ गया। अब देखिए इस, इस पिक्चर को याद करिए, आपको याद आ जाएगा, सिक्स्थ पार्ट का है ये, इसीलिए मैंने फर्स्ट में शुरू में बोला था कि सिक्स्थ पार्ट को जरूर देख लें, ठीक है। अब यहाँ क्या है, ये मस्करीन हाईलैंड और यहाँ हाई प्रेशर है। हाई प्रेशर क्यों है? क्योंकि इसको दूसरे जगह से फ्यूलिंग हो रही है। यहाँ पर डार्विन है या फिर ये तिब्बत के रीजन से यहाँ प्रेशर पहुंच रहा है पहले और फिर यहाँ हाई प्रेशर तैयार हो रहा है। लेकिन किसी कारण से ये एल नीनो वाला इफेक्ट हो गया या बीच में टेम्पररी यहाँ का प्रेशर यानी मस्करीन हाईलैंड के पास प्रेशर किसी कारण कम हो जाएगा, तो इधर क्या है कि जो जाने वाली हवा है ना उसमें पहले जैसा इंटेंसिटी नहीं रह जाएगा, तो वही ब्रेक हो जाता है मानसून में बीच बीच में। Thus it has a wet and dry spell. तो कभी आप देखते हैं कि आप सपोज पटना में रहते हैं या यूपी के इलाहाबाद, लखनऊ कहीं रहते हैं, ऐसा नहीं कि सातों दिन लगातार बारिश होती है, बारिश हुई फिर थोड़ा रुक के, फिर बारिश, फिर रुक के, है ना। तो यही कहलाता है breaks. In other words the monsoon rain takes place only for a few days at a time. एक बार में कुछ ही दिन होते हैं, फिर कुछ दिन का break. Okay, they are interspersed with rainless intervals. कभी-कभी ऐसा होता है, these breaks in monsoon are related to the movement of monsoon trough. अब आप ये समझ रहे होंगे मानसून ट्रफ क्या है। ये लो प्रेशर वाला जो था ना, ऐसे ट्रफ बन रहा था, यही है मानसून ट्रफ। तो इसका मूवमेंट होगा, अगर ये, अगर यहाँ पर है सपोज ये 30 डिग्री, अ, नॉर्थ में है, अगर ये चला गया मूव करके 35 डिग्री नॉर्थ में, तो क्या होगा, इस एरिया में अब ट्रफ नहीं रह गया, तो यहाँ पर अब बारिश नहीं होगी, अब बारिश यहाँ होगी, नॉर्थवर्ड साइड या साउथवर्ड शिफ्ट हो गया, ठीक है। For various reasons trough and its axis keep on moving northward and southward, which determines the spatial distribution of rainfall. ये स्पेशियल का मतलब होता है लोकली, ठीक है। When the axis of monsoon trough lies over the plain, rainfall is good in these parts. तो सीधा बात है। अब एक्सिस ऑफ ट्रफ क्या है, जैसे ये देखिए इस तरह से ये ट्रफ है, तो इसके जो ऐसा ये बीच का लाइन है इसको बोलेंगे एक्सिस, ठीक है, धुरी। तो एक्सिस ऑफ ट्रफ जो है, अगर यही, अब पूरे ट्रफ को नहीं बोलते हैं, सीधे सीधे एक्सिस से डिनोट करते हैं, ठीक है, इसका मीन लाइन हो गया। तो अगर एक्सिस नॉर्थवर्ड शिफ्ट हो गया तो नॉर्थवर्ड बारिश होगी, साउथवर्ड शिफ्ट हुआ तो साउथवर्ड बारिश होगी। तो इस तरह से ये चेंज होते रहता है और मानसून में ब्रेक्स आते रहते हैं टाइम टाइम पे, टाइम टाइम पे, ओके। अब देखिए ये इस तरह से ये मानसून का ट्रफ है और ये एक्सिस लाइन से दिखा दिए। और इस तरह से देखिए ये इस पिक्चर को थोड़ा सा पॉज करके देख लीजिएगा, जैसे यहाँ लो प्रेशर दिखाया गया है, ये दिल्ली का रीजन है, ये इस तरह से अलग-अलग प्रेशर जोन है, यहाँ 1012, 1010, इस तरह से प्रेशर लगातार डिक्रीज होते जा रहा है, यानी जैसे साउथ से नॉर्थवर्ड बढ़ते जा रहे हैं तो प्रेशर डिक्रीज हो रहा है। यानी कब क्या ये टाइम है, मई जून के समय के करीब का टाइम है। तो इस तरह से ये ट्रफ बना हुआ है ना, ओके, आप समझ गए।
ऑन द अदर हैंड होता क्या है, दूसरा पहलू देखते हैं कि जब axis shift closer to Himalaya there are longer dry spells in plain. सही बात है, ये नॉर्दर्न प्लेन्स है और ये है हिमालय। तो जब एक्सिस इधर आ गया तो हिमालय के रीजन में बारिश होगी ना, यहाँ पर क्या हो गया, अब यहाँ बारिश कम हो जाएगी, ये ड्राई हो गया, ड्राई स्पेल, ठीक है, in the plains. And wide spread rainfall occur in the mountain catchment area of Himalayan rivers. अब जो ये हिमालयन माउंटेन रीजन है, शिवालिक माउंटेन्स के करीब करीब का जो रीजन है, यहाँ अब ज्यादा बारिश हो रही है और इधर प्लेन्स में बारिश नहीं हो रही है। लेकिन इसका साइड इफेक्ट क्या होता है कि जो नदियां तो सारी यहीं से निकल के आ रही हैं ना, जितनी भी इंपॉर्टेंट रिवर्स हैं, जैसे गंगा हो गया, यमुना हो गया, या फिर गोमती, राप्ती, घाघरा, गंडक, बूढ़ी गंडक, ठीक है, ये सारी नदियां तो निकल के यहीं से आ रही हैं, तो इनके वॉल्यूम में वाटर बढ़ जाता है, वाटर का वॉल्यूम बढ़ जाता है। अब यही बात लिखा हुआ है, these heavy rain brings in their wake devastating flood causing damage to life and property in the plains. अब आप याद कर लीजिए जो कोसी तबाही मचाती है बिहार में। Okay, the frequency and intensity of tropical depressions to determine the amount and duration of monsoon rain. तो जैसा हम लोग पढ़े थे कि मानसून है, इसको बहुत कुछ इन्फ्लुएंस करता है और उसी में एक फैक्टर है ट्रॉपिकल डिप्रेशन, ठीक है। ये जो डिप्रेशंस हैं ये डेवलप होती हैं from at the head of Bay of Bengal and cross over the mainland. ये डिप्रेशंस क्या हैं अब अभी हम लोग देख लेते हैं, ठीक है। चलिए ये देखिए एक सीन याद करिए, ये उत्तराखंड का है, जो उत्तराखंड में तबाही आया था। ओके, देखिए जो डिप्रेशंस होती हैं follow the axis of monsoon trough of low pressure. Depression मतलब क्या, वो रीजन हो गया लो प्रेशर का। The monsoon is known for its uncertainties. तो मानसून बहुत ही अनसर्टेन है, कभी लेट से आएगा, पहले आएगा, कभी ज्यादा बारिश, कभी कम बारिश, इसका कोई फिक्स टेन्योर नहीं है, टाइम पीरियड नहीं है और इसका कोई फिक्स मैग्नीट्यूड नहीं है। The alteration of dry and wet spells vary in intensity, frequency and duration. Okay, while it causes heavy flood in one part, it may be responsible for drought in other. तो ये हमेशा ऐसा देखा जाता है, इंडिया में कहीं पर ड्रॉट होता है तो उसी समय कहीं फ्लड आया होता है। It is often irregular in arrival and its retreat, hence sometimes disturbs the farming schedule of million of farmers. Okay, अब जो मानसून है लौटने वाला टाइम आ गया, रिट्रीट, तो ये अक्टूबर नवंबर के टाइम का बात है, जब ये जो सन है साउदर्न हेमिस्फीयर में शिफ्ट होने लगता है। ओके, तो पहले यहाँ 21 मार्च था, फिर आएगा सितंबर 21-22 और फिर दिसंबर वाला टाइम आएगा, सन एक्सट्रीम पर साउदर्न साइड चला जाता है। तो क्या होगा कि जो ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है, अब तो यहाँ सन डायरेक्ट नहीं देगा, तो फिर ये ठंडा वाला टाइम आने लगा, तो यहाँ हाई प्रेशर सिस्टम होने लगता है, ठीक है। और south west monsoon winds weaken, सही बात है, लाजमी है, ये सब कुछ डिस्कस हो गया। From the beginning of October monsoon Withdraws from the northern plains ये सब कुछ हम लोग जान गए हैं, ठीक है? अब ये देखिए एक रीजन होता है टाइम पीरियड होता है, जो ये अक्टूबर और नवंबर का टाइम है ना, ये पीरियड है ट्रांजिशन का ट्रांजिशन यानी बीच का from hot rainy season to dry winter condition इसके पहले क्या था? हॉट था रेनी था, अब बाद में होने वाला है ड्राई और winter okay the retreat of monsoon is marked by clear skies and rise in temperature अब मानसून जाने लगा तो आसमान साफ़ हो जाता है और टेम्परेचर टेम्परेरी देखेंगे ना, अब हवा में नमी जब तक था तो क्या था कि थोड़ा सा आपको एहसास करा रहा था गर्मी का मॉइस्चर क्योंकि वो को एक आप ये जानते हैं कि जो मॉइस्चर है, कहीं ना कहीं ये भी ग्रीन हाउस गैस है। लेकिन जब मॉइस्चर खत्म हो गया तो वहाँ टेम्परेचर लोकली राइज हो जाता है। While day temperature are high nights are cool and pleasant the land is still moist लेकिन अब क्या है ना कि पान, जो हमारी भूमि है, ये तो तीन चार महीने से पानी सोख रहे, सोखे जा रही है तो ये भी इसमें मॉइस्चर है, रहता ही है मिट्टी में, ठीक है? Owing to the condition of high temperature and humidity, the weather becomes rather oppressive during the day. अब दिन के टाइम में क्या होता है कि ये जो ज़मीन से ना मॉइस्चर को ये खींचता है हीट जो सूर्य का यहाँ जो भी रोशनी पड़ रहा है इसके चलते ये मॉइस्चर सॉइल से निकलते हैं और क्या होगा मॉइस्चर जब या कहें कि इवेपोरेशन होने लगता है तो उस समय हीट हो जाता है रीजन नॉर्दर्न प्लेन का और इसको बोलते हैं October heat. The second half of October the mercury begins to fall rapidly in the northern India अब देखिए, आना तो ठंडा था, लेकिन ये ट्रांजिशन का फ़ेज़ था। अक्टूबर नवंबर वाला जो टाइम है ना ट्रांजिशन बोले ना, यानी हॉट रेनी सीज़न से ये विंटर सीज़न ड्राई विंटर होने में बीच में का एक क्या हुआ कि गर्मी पड़ गई। किस कारण से? क्योंकि मॉइस्ट मॉइस्ट सॉइल था और वहाँ से सन हीट पड़ने पर ये पूरा रीजन जो है गर्म होने लगा और ये इस टाइम को अक्टूबर हीट बोल रहे हैं और अब जब हीट हुआ तो थोड़ा सा मरकरी फॉल हो गया, यानी थोड़ा लो प्रेशर का टाइम आ गया। लो प्रेशर हो जाएगा ना, जहाँ हीट होगा वहाँ लो प्रेशर सीधा। अब लो प्रेशर किस चीज से मापते हैं? ये बैरोमीटर से मापते हैं। दो तरह के होते हैं, एक होते हैं एंड्रॉयड और एक ये हो गया इस तरह से मरकरी इन ग्लास वाला। तो फॉल इन प्रेशर इसी को कहते हैं, एटमोस्फियर ये क्या है, मरकरी इसमें डाउन आ जाएगा। तो यही लिखा होता है कि mercury begins to fall. Okay, अब इसके चलते क्या है कि देखिए जो नॉर्दर्न प्लेन का रीजन है, यहाँ तो लो प्रेशर हो गया, लेकिन ये बे ऑफ बंगाल है, ठीक है, बे ऑफ बंगाल, तो यहाँ पर क्या है ना कि उसके तुलना में अभी हाई प्रेशर है। जानते हैं कि जब जमीन पर लो प्रेशर होता है तो बगल वाला जो समुद्र का एरिया है, वाटर बॉडी होती है, वहाँ हाई प्रेशर होता है, यानी विंड्स किधर से किधर चलेंगी, ठीक है। आ, सब आप लोगों को अब सब याद आने लगा है ना, याद हो गया। तो बार बार सुनने से यही होता है, इसीलिए मैं बार बार इस, इतना बार रिपीट किया इस बात को, आपको फाइनली याद हो ही गया। This shift is associated with occurrence of cyclonic disturbance depression which originate over Andaman Sea. यानी अंडमान सी से जो ओरिजिनेट हुआ है, अब ये पहुँच गया कहाँ तक? नॉर्दर्न प्लेन तक। The cyclone generally cross the eastern coast of India causes heavy and wide spread rain. अब क्या है, मैप में हम देखेंगे, लेकिन ये जानते हैं हम सभी लोग कि जब ये साइक्लोन्स का टाइम होता है, यानी जो अक्टूबर नवंबर का टाइम है ना, इस समय साइक्लोन का इफेक्ट है, क्योंकि नॉर्दर्न जो इंडिया है यहाँ पर लो प्रेशर है और समुद्र जो है यहाँ पर ये हाई प्रेशर है बे ऑफ बंगाल में। तो हाई प्रेशर से जब लो प्रेशर की तरफ विंड्स रश करती हैं तो ये बनती हैं साइक्लोन का कारण बनती हैं। और जब साइक्लोन आता है तो बारिश अपने साथ लाता है और ये बारिश होती है ईस्टर्न घाट पर, यानी उड़ीसा, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु इससे हैवीली डिस्टर्ब्ड होते हैं। और this tropical cyclones are often very destructive. एक हमारा सेपरेट वीडियो होगा, उसमें हम ट्रॉपिकल साइक्लोन, टेम्परेट साइक्लोन और एंटी साइक्लोन तीन चीज समझेंगे। अब एक बात मैं यहाँ बता देता हूँ, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में जो साइक्लोन होता है उसका डायरेक्शन अगर आपसे कोई पूछे तो आपको याद रखना है कि जो साइक्लोन होगा वो एंटी क्लॉकवाइज होता है, ठीक है। यानी जब ये बे ऑफ बंगाल से आ रहा है तो देखिए कैसे आएगा, ऐसे घूमेगा, ठीक है। वैसे देखिए आप ये ट्रिक मैं अभी नहीं बता रहा हूं, आपको आगे बताऊंगा, ठीक है, टाइम वेस्ट होगा अभी, बहुत लेट भी हो रहा है। थिकली पॉपुलेटेड डेल्टा जो है ना, गोदावरी का, कृष्णा का, कावेरी का, ये अक्सर ये साइक्लोन्स आते रहते हैं और वहाँ हैवी डैमेज होता है लाइफ प्रॉपर्टी का। इसके साथ ही साथ ये साइक्लोन्स उड़ीसा के कोस्ट, वेस्ट बंगाल और बांग्लादेश को भी बहुत ज़्यादा घाटा पहुंचाते हैं। The bulk of rainfall on the Coromandel coast is derive from the depressions and the cyclones. तो आपको ये कोरोमंडल वगैरह तो अब समझ में आने लगा होगा, ठीक है, सब कुछ मैं मैप पर दिखाते रहा हूँ। अब देखिए, देखिए 1999 में ये ओडिशा साइक्लोन आया था, तो इस कब आया है? 25 अक्टूबर से लेकर 3 नवंबर के बीच में। ये इसी तरह से 2014 में आया था ना साइक्लोन हुदहुद, आप सबको याद होगा, ये 8 अक्टूबर से 14 अक्टूबर तक था। इसी तरह से साइक्लोन फेलिन ये 2013 वाला है, तो ये देखिए अक्टूबर से लेके ये 5 से 14 अक्टूबर, या इसी तरह से साइक्लोन वार, वारदा है इस 2016 का, ये है 6 दिसंबर से 8 19 दिसंबर। कहने का मतलब देखिए ये मेन गर्मी के टाइम में नहीं है, जून जुलाई वाले टाइम में, ये अक्टूबर नवंबर दिसंबर ऐसे टाइम में है। तो ये यही है जब ट्रांजिशन का फेज है, अक्टूबर हिट के बाद ऐसा एक्सपीरियंस किया जाता है। आपको चार चार एग्जाम्पल से मैं बता दिया। और एक ये साइक्लोन ओखी 2017 में आया था, तो ये कब आया है? 29 नवंबर। लेकिन हालांकि आपको ये ध्यान देना चाहिए ये वेस्टर्न घाट से एसोसिएटेड है, ये श्रीलंका के इंडिया और केरल का, जो इंडिया में केरल है, इस एरिया को ये इन्फ्लुएंस किया था। ये थोड़ा सा अलग चीज है, साइक्लोन वाले पार्ट में हम सब समझेंगे, ठीक है।
अब एक ये डू you know लिखा हुआ था एनसीईआरटी में कि जो मौसिन राम है, मासिन राम, ये वेटेस्ट प्लेस है अर्थ पर और अल्सो रिपीटेड फॉर स्टेलेगमाइट और स्टेलेगसाइट केव्स। अब मैं बस ये दो बात समझा देता हूँ और उसके बाद इस वीडियो को हम कंक्लूड करेंगे। स्टेलेगमाइट और स्टेलेगसाइट, सॉरी स्टेलेगमाइट और स्टेलेक्टाइट, ठीक है। अब देखिए ये तो कैंडल आपको दिखाई दे रहा है, है ना। अब इसमें क्या है कि जब ये कैंडल जलाते हैं हम लोग, आप सभी के घर में कैंडल कभी ना कभी आप दिवाली के टाइम में या अक्सर कभी जलाए होंगे लाइट फेल होने पर, तो देखते हैं कि इस तरह से उसमें क्या होता है कि मोम पिघल पिघल कर और गिरने लगता है। तो इस तरह से ऊपर से ऐसे ना ऐसे चूते चूते इसी में आता है और कभी-कभी यहाँ तक आके रुक जाता है और कभी चू जाता है तो इस तरह से ऐसे जैसे ये बेसमेंट में यहाँ जमा हो रहा है तो इस तरह से जमा हो गया है ना। अब क्या है, ऐसे आके अगर इस तरह से आया और इधर गिर के यहाँ आ गया, ठीक है, तो इसको कहेंगे हम इस तरह से स्टेलेगमाइट, ठीक है। और जो लटक के ही ऐसे जैसे ये देखिए आसमान में ही लटके रह गया, तो इस चीज को कहेंगे स्टेलेक्टाइट, ठीक है। जैसे आपको याद रखने के लिए मैं बता दे रहा हूं, जैसे ये क्या होता है मैट, मैट मतलब चटाई होता है ना, तो मैट कहाँ होता है, जमीन पर बिछता है। तो इसी तरह से जो माइट है, मैट माइट, तो माइट वाला जो चीज हो गया ना, ये जो यहाँ नीचे आके गिर गया स्टेलेगमाइट हो गया, और जो लटके रह गया स्टेलेक्टाइट, माइट का, और माइट जो हो गया उसका रिवर्स होगा टाइट। तो देखिए किस तरह के केव्स होते हैं, देखिए ये कितना शानदार सा है, यही है। अब ये मेनली होता किस चीज का है, तो चूना का, कैल्शियम कार्बोनेट, ठीक है, lime, lime calcium carbonate C S C O three, है ना। तो ये क्या है कि इस तरह से जब पानी पड़ता है कैल्शियम कार्बोनेट पर तो उसका रिसाव शुरू होता है, तो बहुत बार इस तरह से ये आते आते यहाँ आके खत्म हो जाता है, एक बात हुआ, और नहीं तो ये फिर चुएगा ऐसे, तो यहाँ नीचे में यहाँ ऐसे बढ़ते जाएगा, नीचे से भी बढ़ रहा है और ऊपर से भी ऐसे बढ़ता है। एक टाइम ऐसा आता है जब ये इस तरह से नीचे और ऊपर वाला मिला के कंप्लीट ऐसे ज्वाइन हो जाता है और इसको बोलते हैं पिलर, और यही केव का पिलर की तरह काम करता है। आप अगर मेघालय जाएं तो ऐसे आपको बहुत सारे केव्स देखने को मिलेंगे, इस तरह से पिलर वाले केव, तो इनको कहते हैं स्टेलेगमाइट स्टेलेक्टाइट केव्स। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि इंडिया में स्टेलेगमाइट स्टेलेक्टाइट केव्स कहाँ पाए जाएंगे, तो आपका जवाब मेघालय होना चाहिए, ठीक है। अब कमेंट सेक्शन में आप मुझे एक बात बताइएगा कि क्रेमपुरी क्या है, क्रेमपुरी सर्च करिएगा ये क्या है क्रेमपुरी, और आप कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा। प्रीलिम्स के हिसाब से या एसएससी के एग्जाम्स के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये वर्ड, ओके।
अब चलिए बही खाता, जैसे कि आ, हर साल बच्चों को साल भर पढ़ाते हैं, उसके बाद फिर रिजल्ट लेते हैं। और एक होता है ना, हमारे स्कूल के टाइम में होता था कि कहते हैं यूनिट टेस्ट और एक बोलते हैं कि फाइनल रिजल्ट, ठीक है। तो यूनिट टेस्ट का रिजल्ट इसी तरह से ये देखिए, ये जून से लेके सितंबर तक में रेनफॉल का अगर खाता देखें हिसाब, तो देखिए ये जो जितना डार्क ब्लू है उतना ज्यादा बारिश है। तो ये जो रीजन है वेस्टर्न घाट का वेस्टर्न पार्ट, यहाँ देखिए ज्यादा बारिश हुई है, उसके तुलना में वेस्टर्न घाट के ईस्टर्न पार्ट में कम बारिश हुई है। क्यों? क्योंकि ये रेन फेड हो गया या विंडवर्ड हो गया। इसी तरह से ये तमिलनाडु का रीजन है, यहाँ बारिश नहीं हो पाई। क्यों? क्योंकि यहाँ जो वेस्टर्न घाट के ऊंचे ऊंचे पिक्स हैं, अनाईमुडी, डोडा बेटा, तो ये इधर बारिश नहीं होने दी है। साथ ही साथ देखिए ये जो रीजन है नॉर्दर्न प्लेन का रीजन, यहाँ अच्छी बारिश हुई, और ये नॉर्थ ईस्टर्न रीजन है, यहाँ पर तो बारिश हुई ही, ठीक है। अब ये राजस्थान का रीजन है, यहाँ सबसे कम बारिश हुई, जीरो से बीस सेंटीमीटर है, ठीक है। लेकिन सालों भर के हिसाब से देखें, जैसे रिट्रीटिंग मानसून का भी हिसाब ले लें, या फिर ये काल बैसाखी कभी बारिश करा गई, ये जम्मू कश्मीर और ये नॉर्थ वेस्टर्न रीजन में नॉर्थ वेस्ट डिस्टर्बेंसेज, या मैंगो शॉवर हो गया केरला कर्नाटका में, तो सबका मिला के एनुअल रिपोर्ट देखा जाए अगर एनुअल रेनफॉल का, तो देखेंगे कि देखिए यहाँ तमिलनाडु में भले ही यहाँ बारिश कम थी, लेकिन ओवरऑल ये मैनेज कर लिया। कैसे? रिट्रीटिंग मानसून वाला फेनोमेना, बे ऑफ बंगाल से मॉइस्चर लेडेन जो आ रहे थे विंड्स उनसे, लेकिन ये रीजन अभी भी डोमिनेटेड है नॉर्थ ईस्टर्न हिमालय का, या कहें नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट, साथ ही साथ ये वेस्टर्न घाट का रीजन डोमिनेटेड है, और यही दोनों हमारे बायोडाइवर्सिटी हॉट स्पॉट्स हैं। ओके, तो ये कुछ एनसीईआरटी बुक की लास्ट पेज पर ये कुछ न्यूज़पेपर कटिंग्स थे, बस मैंने ऐसे ही एम्बेड कर दिया, इसका कोई पर्पस नहीं है। चलिए, thank you for watching this video. अगर आपको ये पसंद आया तो इसे लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए जो बेल बटन होता है उसे क्लिक कर दीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद नहीं आया तो कोई बुरी बात नहीं इसमें, आप उसे कमेंट सेक्शन में लिखिए कि क्यों पसंद नहीं आया, डिसलाइक बटन क्लिक कर दीजिएगा। और अगर आपके कोई सजेशंस हैं या कोई ऐसा टॉपिक लगे कि मुझे उस पर वीडियो बनाना चाहिए तो वो भी ज़रूर साइड कीजिए कमेंट सेक्शन में, मैं उस पर भी वीडियो लेकर आऊँगा। Thank you again and have a great day.